चीन के सैनिक भारत चीन सीमा की तरफ जब जाते हैं तो उनकी हालत कैसी होती है, यह हमें बताया ताइवान के एक अखबार ने। वीडियो के अंदर साफ तौर पर देखा जा सकता है कि चीन के सैनिक दहाड़े मार मार कर रो रहे हैं, उनकी हालत बहुत ही खराब है। और ताइवान के अखबार ने यह कहा है कि वो चीन भारत के बॉर्डर की तरफ प्रस्थान कर रहे हैं। क्या यह खबर सही है? इस बात की पुष्टि कैसे हो? तो दो तरीके से इसकी पुष्टि हो सकती है, हिस्ट्री से और प्रेजेंट से। पहली चीज यह है कि ताइवान और जापान जो बोलते हैं वो करते हैं, उनकी पब्लिक के अंदर उनके अखबारों की इमेज बहुत ऊंची है। चीन की तरीके से या पाकिस्तान की तरीके से नहीं है जो जो मन में आते हैं वो लिख देते हैं, उनके पास में कुछ रेपुटेशन है। आपको यह भी पता होना चाहिए कि ताइवान ही असली चीन है। चीन और ताइवान के लोग एक दूसरी जगह आराम से आ जा सकते हैं, क्योंकि जब वर्ल्ड वॉर के बाद में जापान ने चीन का जो अधिकतर जो कब्जा किया हुआ था, जगह को खाली करना पड़ गया था क्योंकि वो वर्ल्ड वॉर हार गया था, उसके बाद में ताइवान वाले शासक ही चीन के शासक थे। मगर थोड़े दिनों बाद में कम्युनिस्टों ने आकर वहां पर पूरी सत्ता के ऊपर कब्जा कर लिया और जो असली शासक थे उन्हें ताइवान जाना पड़ा। मतलब असली चीन तो है वो ताइवान है और उनके पास में कुछ एथिक्स है, उनके कुछ संस्कार हैं, उनको झूठ बोलने की आदत नहीं है। अब बात यहां पर आ जाती है कि क्या चीन की सेना इसी प्रकार से पहले दिन से ही पस्त थी? तो 1962-67 के अंदर क्या हुआ कि भारत वो वॉर हार गया। उसके बाद में रही सही कसर यहां की मीडिया ने पूरी की, जो कि ज्यादातर हिस्सा कम्युनिस्टों का उसके ऊपर कब्जा बताया जा रहा है और उन लोगों का जो ज्यादातर मीडिया के अंदर प्रभाव है वो 1962 के बाद आया। उसके पहले कम्युनिस्टों का मीडिया के अंदर प्रभाव नहीं था। ऐसा लगता है कि उनको जानबूझकर किसी तरीके से सेट किया गया और अचानक से पूरा का पूरा मीडिया कम्युनिस्ट हो गया। अब दो तीन चीजों के ऊपर आपको ध्यान लगाना पड़ेगा। पहली चीज तो ये, 1962 का वॉर आखिर चला कितने दिन था? तो आपको शायद पता हो नहीं हो, हिस्ट्री जो जानते हैं उनको पता है कि केवल तीन दिन की एक तरफा चीन ने चढ़ाई की थी और उसके पहले नेहरू जी से वहां के प्रीमियर आके मिलके भी गए थे और उन्होंने जिस प्रकार से बातें की थी कि हम ये अक्साई चीन वाला हिस्सा है वो लेने वाले हैं, उसके बाद में भी वहां पर किसी प्रकार की तैयारियां नहीं की गई थी या नहीं करने दी गई थी या जो कुछ भी है। तो तीन दिन के अंदर चीन ने चढ़ाई की थी, उसके बाद में तीन हफ्ते तक कुछ नहीं हुआ था। उसके बाद में चौदह नवंबर यानी कि प्रधानमंत्री नेहरू जी के जन्मदिन वाले दिन दोबारा से चीन ने छुटपुट फायरिंग वगैरह की थी और इस पूरे की पूरी घटना के अंदर हमारे तीन हजार सैनिकों का नुकसान हुआ था। दूसरी तरफ चाइना की तरफ से कितने सैनिक मारे गए थे, उतने ही सैनिक मारे गए थे जितने उन्होंने कभी नहीं बताए। मतलब गलवान पहला एक इशू नहीं है जहां पर चाइना ने अपनी संख्या हटाई हो, बताई नहीं हो, इस प्रकार की बात करी हो।
इसके पहले 1962 हो चाहे उसके बाद में 67 के अंदर मेजर सगत सिंह ने जो तोप के गोले मारकर 10 किलोमीटर तक अंदर घुस गए थे, उन सभी की सभी जगहों पर चाइना ने कभी भी अपनी तरफ से कोई भी फैक्ट नहीं बताया कि हमारे इतने सारे सैनिकों की शहादत हो गई, मर गए या जो भी मरखप गए, कैसे भी है। साफ तौर से हिस्ट्री को देखकर यह पता पड़ जाता है कि चाइना हमेशा झूठ बोलता है। दूसरा, वहां पर जो सैनिक है उनकी कोई इज्जत नहीं है। हमारे यहां पर जो सैनिकों को जिस प्रकार से इज्जत दी जाती है, बचपन से ही सैनिक बनना चाहता है, और जिस एरिया के अंदर हम जहां जिस शेखावटी वाले एरिया में हैं, यहां पर 100 लड़के दौड़ते हैं तो एक लड़का सेलेक्ट होता है। इतनी ज्यादा तरीके से तैयारी करके सेना में भर्ती होते हैं। चीन के अंदर तो भर भर के लोगों को जबरदस्ती सेना के अंदर ठूंसा जाता है। अब एक तरफ ऐसी फौज होगी, दूसरी तरफ वैसी फौज होगी, तो उनका क्या हालत होगा? उनका यही हालत होगा कि इस तरीके से रोते पीटते आएंगे, क्योंकि गलवान घाटी के अंदर 100 से ज्यादा लोगों की गर्दनें मरोड़ी गई थी और 300 से ज्यादा जो लोग बच गए थे, बुरी तरह हताहत हुए थे वहां के सैनिक। उन्होंने जा जाकर जो स्टोरियां वहां पर सुनाई है, उन्हीं स्टोरीज से खौफ खाते हुए यहां वाले जो सैनिक हैं इस समय दिखाई दे रहे हैं कि इनके रोंगटे खड़े हैं, इनके हलक से आवाज नहीं निकल रही, केवल इनका रोना छूट रहा है। हिस्टोरिकल वे के अंदर भी और प्रेजेंट जो फैक्ट्स हैं उनको देखकर भी समझ गए हैं कि भारत हमेशा से ही इतना ताकतवर था, मगर उसको हमेशा चीन से कमतर करके मीडिया ने या जो भी परसेप्शन है यहां पर जबरदस्ती बना बना के थोपा गया। चीन के साथ में भारत कभी युद्ध नहीं करता, मतलब उसके साथ में फायरिंग ओपन नहीं करता। यह बात कब और कैसे तय हुई थी? तो इस बात को तय किया गया था ऐसे समय में जब हमारे यहां पर सरकार बहुत ही ज्यादा अनस्टेबल चल रही थी। तेरह दिन चल रही थी, कोई तेरह महीने चल रही थी, मतलब पॉलिटिकली हम बहुत ही ज्यादा अनस्टेबल थे। चीन ने मौका देखा। ऐसे समय में जो देश होते हैं हमेशा मौका देखकर सामने वाले को ऊपर कब्जा करने की कोशिश करते हैं, मगर चीन ने मौका देखा और संधि कर ली फटाफट। संधि ऐसी कि हमारे और आपके बीच में कभी भी फायर शॉट्स, गन शॉट्स नहीं होंगे, क्योंकि उसको पता था कि उसके कितने ज्यादा सैनिक मारे गए हैं जिसका उन्होंने कभी खुलासा नहीं किया था। और उनको यह भी पता था कि यहां के लोगों को मरने के लिए ही आते हैं, शहादत देने के लिए आते हैं, बचपन से सीखते हैं कि हम ज्यादा से ज्यादा बड़ी लड़ाई के अंदर ज्यादा से ज्यादा बड़ा हमारा जौहर दिखाएं, और इस बात को लेकर चीन वाले पहले से ही डरे हुए थे। तो जहां पर फायदा उठाकर भारत के ऊपर आक्रमण करने की सोचता चीन, वहां पर चीन ने फटाफट आकर एक ऐसा संधि या एक ऐसा एग्रीमेंट किया कि हम कभी आपस में एक दूसरे के ऊपर फायर नहीं करेंगे। और अब जब फायर ओपन हो गई है उसके बाद में इनके जो सैनिक हैं उनकी शक्ल देखिए। जिस कम्युनिस्ट मीडिया के बारे में 1962 के बाद के अंदर देखा जा रहा है, एक परसेप्शन एक क्रिएट कर रहे हैं, उसी कम्युनिस्ट मीडिया ने यह भी कहा था कि पाकिस्तान के अंदर केवल एक कौवा मरा है, और वो कौवा ऐसा मनहूस निकला कि पाकिस्तान की हालत आज इतनी खराब हो गई है, जिसको कम्युनिस्ट मीडिया बता ही नहीं पा रही। तो जिन लोगों ने पाकिस्तान में कौवा मरने की बात कही थी, उन लोगों ने यह भी कहा था कि गलवान के अंदर केवल हमारे सैनिक मरे हैं, चीन ने तो कोई आंकड़ा ही नहीं दिया। जितने भी फैक्ट्स की अभी बातें की गई हैं, ये सारे के सारे फैक्ट्स पुराने वीडियोस के अंदर हम आपको दिखा चुके हैं, इसीलिए दोबारा नहीं दिखा रहे। आज तो बस इस वीडियो को दिखाने का मन है और बार बार दिखाने का मन है कि हालत देखो इन चीनी सैनिकों की, इनकी वजह से हमें डरा रखा था और इनकी हालत देखो क्या हुआ है, गलवान के अंदर क्या किया था तुम्हारे साथ, अच्छी तरीके से अब सबके सामने आ गया है। और ये वीडियो ही नहीं आया है, सर्दियां भी आ गई है, वो सर्दियां जिसकी वजह से चीन के प्राण पखेड़ू पहले ही उड़ रहे हैं। देखते हैं तीन महीने के अंदर तुम्हारी क्या हालत होती है। हम भी यही हैं, तुम भी यही हो। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद।